कोविड के बिहार में लगातार बढ़ रहे मामलों को देखते हुए मुख्यमंत्री nitish kumar ने बिहारवासियों के नाम खुला पत्र लिखा है। cm nitish kumar ने पत्र लिखते हुए सरकार की तैयारियां बताते हुए लोगों को आश्वस्त किया है, तो वहीं लोगों से कोविड नियम का सख्ती से पालन करने की भी अपील की है। cm nitish kumar ने पत्र लिखते हुए कहा कि एक बार फिर से कोरोना के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं, जिससे लोगों को सुरक्षित रखने की सरकार की चिंता बढ़ गई है। अब तक कोरोना सफलतापूर्वक बिहार लड़ा है। cm nitish kumar ने कहा कि कोरोना महामारी का आपदा है और हमने हमेशा कहा है कि सरकार के खजाने पर आपदा पीड़ितों का पहला हक है। लोगों को जानकारी देते हुए सीएम कुमार ने कहा कि अब तक कोरोना को लेकर सरकार ने दस हजार करोड़ से ज़्यादा रुपए खर्च किए हैं। cm nitish kumar ने जानकारी दी कि अब तक बिहार में दो करोड़ इकतालीस लाख से ज़्यादा कोविड टेस्ट किए जा चुके हैं। बिहार में दस लाख की जनसंख्या पर अब तक एक लाख अट्ठासी हज़ार आठ सौ चार टेस्ट किए गए हैं, जो राष्ट्रीय औसत से ज़्यादा है। बिहार में कोरोना की रिकवरी रेट 97.58 प्रतिशत है, जो राष्ट्रीय औसत से ज़्यादा है। nitish kumar ने बताया कि हालात को देखते हुए सार्वजनिक कार्यक्रम रद्द कर दिए गए हैं, साथ ही स्टेशनों और बस अड्डों पर जांच बढ़ा दी गई है। कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए cm nitish kumar ने लोगों से अपील की कि नियमों का सख्ती से पालन करें। nitish kumar ने कहा कि सभी लोग मास्क जरूर लगाएं और बाहर निकलने पर दो गज की दूरी का सख्ती से पालन करें। गर्भवती महिलाएं, बच्चे और बुजुर्गों का विशेष ख्याल रखें। इलाज जैसी विशेष परिस्थिति में ही बाहर निकलने की हिदायत दी है। पैंतालीस साल से ज़्यादा उम्र के लोगों को वैक्सीन जरूर लेने की अपील की है।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।